हे गाइज सचिन सकसेना हेर बहुत बहुत सवागत है अब सभी का सचिन सकसेना यूट्यूब चैनल में गाइज 2018 खतम होने वाला है एक दो दिन के अंदर और बहुत जल्दी हम लोग 2019 में एंटर करने वाले हैं तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 10 ऐसी थिंग्स के बारे में जो की 2018 में बाइरल हुए और इस पेसले मैंने यहाँ पर कुछ केटेगरी को रखा है जो की टेक के अंदर आते हैं क्योंकि मैंने सिर्फ टेकलोजी से लेटेड चीजों को ही रखा है तो यहाँ वापर टॉप 10 वाइरल चीजों के बारे में बात करने वाले हैं जो की 2018 में गेरे रहे वाइरल हो गये और आख की तरह या। फैल गये पूरे इंटरनेट पर तो आज हम कुछ इसी के बारे में बात करने वाले हैं तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं तो 2018 का number one viral thing या वाइरल गेम कह सकते हैं वो है PUBG यार आप सब लोगोंने PUBG का नाम तो जरूर सुना होगा और हो सकता है कुस लोगोंने PUBG जरूर खेला हो तो ये गेम 2018 में बहुत ज़्यादा वाइरल रहा सभी के जुवान पर PUBG PUBG नाम सुनते रहे सुनाते रहे और इसे आप PUBG भी बोल सकते है पबजी भी बोल सकते हैं तो ये एक यार क्या है एक बैटल रॉयल ग्राउंड गेम है आपको यहाँ पर एक आइलेंड पर छोड़ दिया जाता है रहों वहाँ पर बहुत सारे लोग आपस में एक दूसरे को मारते हैं घर होते हैं वहाँ से आपको गंचोरी करनी है उठान जाओंगा यार किसी भी गेम पर इतना ज्यादा एडिक्शन मत देखाओ गेम को लेके उस पर भीड़ मत जाओ यार नशा हर चीज का बुरा होता है फिलाल पब जी जो है इंडिया का वाइरल गेम रहा 2018 में इस्पेसली फॉर इंडियंस बोलूंगा यार बच्चे छोटे बोले बड़े जवान सब कोई पब जी को खेलने में मिलता रहा चार चार पांच वाज घंटे लगाता लोग पब जी खेल रहा होता है सो बंद करो लार नंबर टू पर वाइरल चीज आती है वो आती है म्यूजिकली जी हा अगर आप म्यूजिकली नहीं जानते तो टिक और शेर कर सकते हो तो ये कुछ जादा ही वाइरल हो गए म्यूजिकली और इसको बाद में टिक टॉक कर दिया गया और इस तरह के बहुत सारे अप्लिकेशन्स आज कल प्ले स्टोर में अबलेवल है और इनकी भरमार लगी हुई है और बहुत सारे क्रिएटर्स भी उससे ब पॉपलर हो गए तो 2018 में म्यूजिकली बहुत जादा वाइरल हुए और इससे हमें कुछ नमूने देखने को भी नमबर थ्री अगर बात करें फेस्बुक के बारे में तो गाइज फेस्बुक इस बार 2018 में बहुत कुछ कमाल नहीं कर पाया है लेकिन वाइरल जरूर रहा न इस बज़े से शुर्खियों में रहा इस बज़े से ट्रेंड में रहा कि फेस्बुक में बहुत सारे लोगों का डेटा ब्रीच होता देखा कि लिए 2018 बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा और फेस्बुक 2018 में एक ऐसा सोशल नेटवर्क प्रेटफॉर्म बना ऐसा सोशल ने अच्छा ने अकाउंट को डियक्टिबेट कर गए क्योंकि उन्हें डर था कि वो उनकी परसनल डेटा उनका जो भी परसनल डेटा है वो ब्रीच ना हो जाए उनका डेटा चोरी ना हो जाए तो फेस्बुक के मामले में कई सारे ऐसे चीज़ है और यहां तक कि इंडिया की जो एक पार्टी है इंडिया नेशनल कॉंग्रेस उसका भी कुछ हाथ आया गया है फेस्बुक के बारे में 2018 में बहुत सारे डेटा ब्रीच के मामले आये और फेस्बुक के लिए 2018 बिलकुल भी अच्छा एटीन में इंस्टाग्राम बहुत जादा पॉपलर हो गया 2018 में ज फोटो शेरिंग प्लेटफर्म ना बनके बहुत सारे लोग उसमें पोस्ट डाल रहे हैं वीडियोज डाल रहे हैं और बहुत सारे लोग तो इंस्टाग्राम से अर्निंग भी कर रहे हैं बहुत सारे अड़टाइजमेंट कंपनिया ऐसी आई हैं जो की इंस्टाग्राम के ज़्यादा प्लेटफर्म पॉपलर हो रहा है आज कल 2018 में बहुत ज़्यादा पॉपलर हुआ और उसने Instagram में बहुत सारे नए नए अपडेट देखने किल में जैसे कि हम उसमें वीडियो कॉल का सेंड कर सकते हैं बहुत सारे कुईक रिपलाई अनुसेंड डिलीट तो कई सारे नए नए अपडेट आए इंस्टाग्रम में तो 2018 इंस्टाग्राम के लिए बहुत ज़्यादा बड़ी है रहा और Instagram को लेकर बहुत सारे नए नए अपडेट्स देखने को मिले और Facebook से ज़्यादा बात करूँ तो लोग Instagram को स्विच कर रहे हैं क्योंकि Facebook से ऐसे मामले आये हैं तो Instagram ने spamming के लिए भी कदम उठा है Instagram ने बहुत सारे account भी ऐसे deactivate किये बंद किये जो spamming फेला रहे थे auto like, auto follower ये सारी चीज़ें कर रहे थे तो ऐसी चीज़ों को Instagram ने बंद भी किया तो Instagram कड़े कदम जरूर उठाता है टाइम टाइम पे और 2018 Instagram के लिए बहुत ज़्यादा ही बैटर रहा अगर बात करें WhatsApp के बारे में इक तरफ हम लोग fake news, viral news और इस तरह की चीज़ों के चकर में पढ़े रहे दूसरी तरफ WhatsApp में ऐसे ऐसे updates है जो हम WhatsApp को भुला नहीं पाए तो बहुत सारी ऐसी चीज़ आई है like WhatsApp में बहुत सारे fake news बाइरल हुए mob lynching बाले केस आई बहुत सारी ऐसी चीज़े होई जो की WhatsApp को ऐसा लग रहा था कि WhatsApp इंडिया में बैन हो जाएगा लेकिन ऐसा finally कुछ नहीं हुआ और बहुत सारे इंडिया के जो IT मिनिस्टर है उन्होंने कई सारे कदम उठाए इंडिया की मिनिस्टरी ने काफी सारे WhatsApp को चीज़े बोली यहां तक WhatsApp ने न्यूस पेपर और अडबर्टेजमेंट करना भी स्टाइट किया कि फेक न्यूस को रोको तो WhatsApp भी अपनी तरब से पूरी कोसिस करता है कि फेक न्यूस और वाइरल चीज़ जो की गलत चीज़े हैं उनको वाइरल ना किया जा सके और हम लोग केबल खुशियां बाटते रहें खुशियां पहुचाते रहें सेंड करते रहें और WhatsApp में बहुत सारे अपडेट्स देखने को मिले 2018 कि जितने भी लेटेस्ट अपडेट आते हैं उनको मैं अपने वीडियो में कबर करता हूँ तो आपने अगर मेरे WhatsApp की प्लेइलिस्ट नहीं चेक किए तो WhatsApp में जाईए उसमें WhatsApp से लेटेट जितने भी अपडेट्स हैं वो सारे मैं रेगुलर अपडेट करता रहता हूँ जो भी नएने अपडेट्स आते हैं तो WhatsApp में 2018 में बहुत सारे अपडेट आए और बहुत अपसे अपडेट आने वाले हैं जैसे कि WhatsApp में डार्क मोड आने वाला है जैसे कि WhatsApp में कॉल कॉंफरेंस का ओप्शन आ चुका है और भी कई सारे अपडेट्स आने वाले हैं और कली परसोंवी WhatsApp में desktop पर PIP mode का भी फीचर आ चुका है WhatsApp के web version में web.whatsapp.com पर जाएंगे तो आप वहाँ पर PIP mode में वीडियो को देख सकते हैं तो कई सारे अपडेट आया है WhatsApp में तो WhatsApp के लिए एककोल एककोल रहा बोला जाएगा कि आदा साल तो WhatsApp fake news एक news के चक्कर में पड़ा रहा आदा साल WhatsApp में latest latest अपडेट आए तो WhatsApp के लिए ठीक ठाक रहा है तो बात करें YouTube की तो भाई YouTube में तो धमाल मचा रहा 2018 में भाई 2018 में YouTube एप की बात करें तो YouTube अप में बहुत सारे अपडेट आ है YouTube ने खुद अपनी Policy में बहुत सारे Changement की यूट्यوب के Monetization Rule में भी कई सारे Changement आ है YouTube ने अपनी Policy चेंज की यहां तक की YouTube अप में Dark Mode आ गया है तो बहुत सारे Changement आ है YouTube अप में कई सारे Update आ है 2018 में यूट्यूब पर कई सारी कंट्रिवर्सी हूँ चाहे वो टी सीरीज वसिस प्यूडीपाई हो चाहे वो कोई और हो नंबर वन नंबर यूट्यूब चैनल बनने की नंबर वन सब्सक्राइबर पाने की होड में चाहे वो अमित बढ़ाना बीबी की वाइन इन दोनों का कंपरेजन हो तो बहुत सारी कंट्रिवर्सी हुई टेकनिकल गुरुजी के साथ और मतलब काफी सारी चीज़े हुई 2018 में बहुत को लिक्स जी हाँ दोस्तो 2018 में नेटफलिक की सर्विस बहुत ज्यादा पॉपलर हुई लोगों ने टीवी छोड़ दिया टीवी की जगे पे लोग नेटफलिक्स का यूज कर रहे हुँ नेटफलिक की कुछ ऐसी सर्विस जो की इतने ज़्यादा पावरफुल हैं इतने ज़्यादा अमेजिंग हैं इतने ज़्यादा अट्रेक्टिव है कि लोग टीवी छोड़कर नेटफलिक्स पर रिचार्ज करा दे आपको उता दो यह एक फ्री सर्विस नहीं है एक पीड वीडियो स्ट्रेमिंग सर्वेस है जिसमें आपको पैसे दे के हर मंत रेचार्ज करा के आपको कुछ एपिसोड और बहुत सारी चीज़े आप देख सकते हैं और बहुत ही हाई क्वालिटी टीवी सीरियल्स टाइप के होते हैं बहुत ही अच्छे एपिसोड होते हैं जिसम नेट्फिक्स का बोलवाहाई 2018 में बहुत ज्यादा रहां बहुत सारी लोगोंने नेट्फिक्स को पसंद किया और netflix काफी ज्यादा होगा है स्मार्टफोन के मामली में 2018 बहुत ज़्यादा कमाल रहा हर महिने लगवग में बहुत स्मार्टफोन लॉंच हो रहते नए नए फोंस लूंक्छ डिखाया और 2018 स्मार्टफोन के लिए तो एक बहुती बेटर फोन बहुती बेटर रहा मतलब सभी स्मार्टफोन कंपणियों ने पूरा दमखम दिखाया और ऐसे में कुछ कंपनीज आई कुछ कंपनीज चली गई लेकिन अगर मैं बोले हो 2018 का best smartphone of the year मैं बोला जाए तो realme का जो 2 pro ओपो का बेस्ट स्मार्टफोन ओब दा इयर तो 2018 में जियो के लिए एक अच्छा खासा साल रहा बहुत सारे अपडेट्स है बहुत सारे लोगों को फ्री में डेटा मिला कई सारे उन्होंने प्लांस भी बदले 2018 में जियो के लिए बहुत ज्यादा अच्छा साल रहा और काफी सारे उन्हें गराक मिले हैं काफी सारे कस्टुमर्स मिले हैं जो दूसरी और नेटवर्क को छोड़कर जियो के पास है तो जियो में बहुत सारे अपडेट्स हैं बहुत सारे क्रीटेव करता है तो 2018 में उसने काफी कुछ किया जिस वजे से जियो को काफी प्रॉफिट हुआ है Android app development जी हां लोग Android app बनाना सीखने लगे और बहुत सारे लोग ने अपने अपने Android app launch के मैंने भी अपने चैनल के लिए और भी अपने लिए कई सारे तीन-चार एप्स बना के रखे हुए जिनका डिस्क्रिप्शन में आप वो लिंक मिल जाएगा वो है प्ले स्टोर पर अब नहीं है बट आप डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो Android app development का क्रेज बहुत ज़्यादा 2018 में रहा Admob का क्रेज बहुत ज़्यादा रहा लोग online earning करने के बारे में बहुत ज़्यादा सोचने लगे और ऐसे में कुछ ठंकेबल, Maker, Droid, Stripe की कई सारे companies आएं जिनके थो हम लोग बहुत ही creative तरीके से बहुत ही easily block coding करके pure coding नहीं आपको सिर्फ block चीजों को उठा उठा के रखना है बहुत अच्छे UI के साथ हम लोग free of cost code Android app बना सकते थे और उनको publish कर सकते थे प्ले स्टोर के अंदर तो बहुत सारे लोगों ने ऐसे चैनल बना के अपने आपको YouTube पे ग्रो किया जो कि इनकी coding सिखाते थे Android app development की इस तरह से थंकेबल के थो मेकरड़ाइड के थो तो काफी सारा अच्छा पॉपलर यह रहा 2018 Android app developers के लिए अगर बोला जाए और कोड़ जाबा वगएरा के तो जो चलते हैं वही है लेकिन थंकेबल मेकरड़ाइड जैसी कई सारी कंपनियों ने आकर बहुत सारी यूथ को और सारा पैस रहा ऐसी चीजों के बारे में लिया है अगर यह वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना नहीं पसंद है और डिसलाइक कर सकते हो बटया लाइक ही कर देना और मिलते है नेक्स वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बाकी इंस्टाग्राम के अपडेट whatsapp के update, facebook के latest update अगर आपको चाहिए तो playlist में जाके check करो बहुत सारी videos पढ़ी हैं और जो भी latest update आएंगे आपको सबसे पहले मिलेंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में आपका बहुत बहुत धन्वाद किया आपने इस video को देखा thanks for watching